सूर्य कुमार यादव और भुवनेश्वर कुमार ने रचा इतिहास, श्रीलंका को दे दी है अड़तीस रनों से मात। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel S K sport के एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि श्रीलंका दौरे पर सूर्य कुमार यादव और भुवनेश्वर कुमार ने कौन सा इतिहास रचा है और कौन सा किया है बड़ा कारनामा। तो दोस्तों, पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर आप भी सूर्य कुमार यादव को एक अच्छा बैट्समैन और भुवनेश्वर कुमार को एक अच्छा बॉलर मानते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों, भारत और श्रीलंका के बीच आर प्रेमदास स्टेडियम में खेले जा रहे तीन मैचों की वनडे सीरीज के बाद पहला टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया और भारत और श्रीलंका के बीच इस मुकाबले में श्रीलंका को अड़तीस रनों से हार मिली है। इसी के साथ भारत ने टी ट्वेंटी मुकाबले में एक जीरो से बढ़त बना ली है। भारत ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए श्रीलंका के सामने एक सौ पैंसठ रनों का लक्ष्य रखा। भारत के लिए पहले पारी में सूर्य कुमार यादव ने सबसे ज्यादा चौंतीस गेंदों पर पचास रन की पारी खेली। इसके अलावा कप्तान शिखर धवन ने छियालीस रनों का योगदान दिया। अंत के ओवरों में ईशान किशन ने अच्छे हाथ दिखाते हुए बीस रन बनाए। वहीं दोस्तों, हम आपको बता दें कि भारत की तरफ से बल्लेबाजी करते हुए सिर्फ भारत के पांच विकेट गिरे थे, जिसमें से श्रीलंका के गेंदबाज वनिंदु हसरंगा दो विकेट, दुष्मंता चमीरा दो विकेट और चमिका करुणारत्ने ने एक विकेट हासिल किया। दोस्तों, हम आपको बता दें कि एक सौ पैंसठ रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी श्रीलंका की शुरुआत खराब रही और विनोद भमणका दस रन बनाकर आउट हो गए। हालांकि उनकी जोड़ी जोरदार अविष्का फर्नांडो ने कुछ जरूर करारे शॉट लगाए, लेकिन वो भी छब्बीस रन के स्कोर पर ही पवेलियन वापस लौट गए। श्रीलंका के लिए चरित असलंका ने सबसे ज्यादा चौवालीस रनों की पारी खेली। हालांकि इसके बावजूद श्रीलंका की टीम लक्ष्य के छूने से अड़तीस रन दूर रह गई और भारत ने आसानी से मुकाबले को अपने नाम कर लिया। दोस्तों, हम आपको बता दें कि भारत की गेंदबाजी में भुवनेश्वर कुमार ने चार विकेट झटके हुए, दीपक चहर दो विकेट, क्रुणाल पांड्या एक विकेट, युजवेंद्र चहल एक विकेट, Hardik पांड्या एक विकेट और वरुण चक्रवर्ती ने भी एक विकेट हासिल किया। तो दोस्तों, आज की अपडेट में बस इतना ही। अपडेट पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करें तथा क्रिकेट जगत की अन्य जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।